Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज ये लेट वीडियो आ रही है, नॉट नॉट एन इशू। हम बात करते हैं आज की डेट में दो स्टॉक से रिलेटेड। दोनों स्टॉक 10 से 12% यहाँ पर करेक्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। क्या करना चाहिए, खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए, क्या एग्जैक्टली करना चाहिए, उससे रिलेटेड मैं अपनी राय रखूंगा और मैं क्या करूंगा उनमें वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। बिफोर that video में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, बहुत स्टॉक चुन के आपके लिए आपकी हर एक क्वेरीज को यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो हमारे चैनल INVESTFOREVER को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए और हर एक वीडियो को लाइक करिए। जाके वीडियोस को देखिए, जाके वीडियोस को देखेंगे पैसा बनेगा। यहाँ पर देखिए लोग जिन वीडियो में पैसा बनता है वो कम देखते हैं। यहाँ पर मैंने कल बताया था पचास रुपए का स्टॉक्स तीन सौ तिरसठ परसेंट भाग सकता है, आज के दिन छह सात परसेंट ऊपर है। तो चीजों को सीखने की कोशिश करें, सीखेंगे तो पैसा बनेगा। एज वेल एज यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, इस पर्टिकुलर नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप। यहाँ पर हमें कॉन्टैक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको हमारी फाइनेंशियल सर्विसेज अच्छे तरीके से यहाँ पर आपको स्टॉक्स पहले ही बता दिए जाएंगे। एज वेल एज यहाँ पर कल की डेट में मैंने कुछ एक वीडियो बनाई थी और इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का टारगेट क्या है, सब कुछ आपको बताया था। आपको बताया था निफ्टी फिफ्टी कहाँ जा सकती है, मिड कैप के साथ क्या हो सकता है, स्मॉल कैप के क्या हो सकता है। तो उसी से रिलेटेड बातें थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में मैं अपने निपटाऊंगा। मैंने आपको कल ऑलरेडी बता दिया था कि यहाँ पर एक सपोर्ट नजर आता है, यहाँ पर बेहतरीन, यहाँ पर देखिए कल के ही लगा हुआ है और यहीं पर ही इसने आज के दिन में सपोर्ट लिया, यहाँ पर टच किया, टच करके ऊपर चला गया। तो यहाँ पर सीखने की जरूरत है क्योंकि चीजें ऐसे ही चलती है, तो चीजों को समझने की कोशिश करें। तो देखिए यहाँ पर टच किया, ये इसका मेक और ब्रेक लेवल तरीके से आप कह सकते हैं। अगर यहाँ से नीचे गया तो याद रखिएगा एक गिरावट होगी जो इसे यहाँ पर सोलह सत्रह हजार रुपए तक लेके, सत्रह तक लेके जाएगी और फिर सत्रह पाँच सौ तक भी लेके जा सकती है। एक गिरावट जो कि यहाँ तक इसे ले जा सकती है। बट अगर यहाँ से कल की डेट में मुड़ जाता है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली मुड़ जाना चाहिए, आज एक्सपायरी थी तो यहाँ पर चीजें नीचे आती हुई दिखाई, और अगर भागता है तो फिर यहाँ पर आपको पता ही है कि कहाँ पर ये रैली होगी और ये रैली रुकेगी बीस बीस हजार चार सौ पचास के आसपास। तो इस चीज को थोड़ा समझिए। एज वेल एज मैं आपको, मैंने Nifty fifty, Nifty mid cap में आपको कुछ बताया था कि निफ्टी मिड कैप में ऐसा कुछ नजर नहीं आता, गिरावट बिल्कुल भी नजर नहीं आती, तो सेम ही होता हुआ नजर आया। मिड कैप आज के दिन में ऊपर था पूरे दिन, ओके, फिर उसके बाद थोड़ा सा नीचे आया और यहाँ पर अगर हम बात करें तो वहीं पर ही ज्यादा गिरावट नहीं थी, वहीं पर ही जाके यहाँ पर स्टक रहा। इसके अलावा यहीं पर ही सेम स्मॉल कैप के साथ होता हुआ नजर आया। स्मॉल कैप में भी आपको ऑलरेडी ये बता दिया था कि स्मॉल कैप में भी इसी तरीके से होता हुआ नजर आ रहा है, कुछ भी यहाँ पर गिरावट नहीं नजर आ रही क्योंकि कुछ बनता हुआ ही नजर नहीं आ रहा। बट स्टिल यहाँ पर, और मैंने आपको बताया था जब भी इस तरीके के हैमर बनते हैं तो चीजें ऊपर जाती है, तो देखिए उसी तरीके के हैमर बनाए तो शायद यहाँ पर ऊपर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे। Let's see क्या होता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे दो स्टॉक से रिलेटेड। सबसे पहले हम बात करेंगे HIKAL। HIKAL की अगर हम यहाँ पर बात करें तो एक अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर देखी गई है, लगभग तेरह चौदह परसेंट गिरा था, बट थोड़ा सा यहाँ पर रिकवर हो गया और थ्री एटी सेवन के आसपास यहाँ पर ये स्टॉक आ गया है। और एक जिसे कहते हैं ना, राउंडिंग अप की तरह ये बनाता हुआ नजर आ रहा है। ओके, तो यहाँ पर क्या करना चाहिए, बेच देना चाहिए, खरीदना चाहिए, एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर HIKAL पे चले जाते हैं, HIKAL के बारे में कुछ जान लेते हैं। HIKAL की अगर हम बात करते हैं तो HIKAL यहाँ पर देख सकते हैं पी 25 के पी पे स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप कंपनी हमेशा, मैं हमेशा कहता हूँ कि स्मॉल कैप कंपनी जब भागती है तो तेज भागती है और जब गिरती है तो भी उसी तरीके से यहाँ पर गिरती हुई नजर आती है। तो इसलिए आपका स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा कम होना चाहिए। ओके, और ऐसे स्टॉक्स में तो ऐसा कम होना चाहिए जहाँ पर फंडामेंटल्स अच्छे ना हो। तो उस चीज को आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। इस, इसलिए वीडियो को हमेशा लास्ट तक जरूर देखा करें, चीजें समझ में आती है। यहाँ पर अगर हम देखें सात सौ बयालीस रुपए पे यहाँ पर सत्रह अगस्त को हाई था, इसके बाद एक सौ तैंतालीस रुपये लो था। और यहाँ पर अगर बात करें आज के दिन में लगभग पचास परसेंट की डिलीवरी, फोर्टी नाइन परसेंट की डिलीवरी, लगभग सोलह लाख शेयर यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पे यहाँ पर उठाए गए हैं। यहाँ पर बात करें बासठ परसेंट का यहाँ पर कर्ज भी है। और कंपनी क्या करती है, कंपनी केमिकल सेक्टर में यहाँ पर काम करती हुई दिखाई देती है और यहाँ पर crop protection, pharmaceuticals and speciality chemicals industry में काम करती हुई दिखाई देती है। बेहतरीन कंपनी है, सब कुछ यहाँ पर अच्छा खासा नजर आता है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर रेवेन्यू भी ब्रेकअप देखेंगे कहाँ से इनका आता हुआ दिखाई देता है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ पॉइंट्स दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले HIKAL यूं ही डालेंगे आप HIKAL, और यहाँ पर न्यूज सेक्शन में जाएंगे तो आपको चीजें पता चलेगी कि यहाँ पर कुछ दिन पहले कुछ होता हुआ दिखाई दिया था। यहाँ पर देखेंगे, देखिए HIKAL clarifies on various media article related to a gas leak incident at Sachin DIDC area. तो यहाँ पर कुछ इनका एक एरिया था, वहाँ पर गैस लीक होता हुआ दिखाई दिया। का यहाँ पर अगर बात करें और भी कुछ न्यूज है, यहाँ पर देखिए 11% इन 4 डेज। ओके, अच्छा खासा यहाँ पर करेक्ट हो गया, इसी वजह से यहाँ पर करेक्ट हुआ है। और यहाँ पर एक स्टेट है, उन्होंने यहाँ पर इन्हें टेम्पररी गिव यहाँ पर कुछ जस्ट because of environmental से रिलेटेड भी कुछ चीजें यहाँ पर देती हुई नजर आई है कि इस तरीके से यहाँ पर बंद रखिए, क्योंकि आपको पता है केमिकल से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स होते हैं वो पर्यावरण को खराब करते हैं। तो इस वजह से यहाँ पर उससे रिलेटेड भी कुछ न्यूज़ है। तो इसी वजह से यहाँ पर देखिए गैस लीक होती हुई दिखाई दी, उसकी वजह से शायद कोई इफेक्ट पड़ता हुआ दिखाई देगा, तो शेयर उसी की वजह से भी यहाँ पर करेक्ट होता हुआ नजर आया है। यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पर एक चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, maximum chart pattern. Maximum chart pattern देखेंगे तो काफी भयंकर रिस्क वाला स्टॉक है। क्यों? क्योंकि ना तो ज्यादा भागता है ना ज्यादा गिरता है। तो यहाँ पर देखिए गिरता भी है तो भागता भी है, बट एक कंसोलिडेट और एक साइड बेस जोन में ही यहाँ पर शेयर 2006-5 से जब से आया है और यहाँ से देखें तो कुछ खास इसने यहाँ पर आपको रिटर्न नहीं दिए, 3 गुना यहाँ पर पैसा हुआ है 2019 तक, बट 2021 में आया तो यहाँ पर एक आपको जंप दिखाई दिया और उसके बाद यहाँ पर एक अच्छी खासी गिरावट। क्या करना चाहिए उससे रिलेटेड मैं आपको डेफिनेटली लास्ट में बताऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर रिजल्ट से रिलेटेड चीजें यहाँ पर आपको देखनी होगी कि इसके रिजल्ट कब आ रहे हैं। ओके, इसके रिजल्ट कभी भी फेब के आसपास, फेब के फर्स्ट वीक में आ सकते हैं। ओके, डेट यहाँ पर मेंशन नहीं है, बट यहाँ पर अगर देखेंगे लास्ट क्वार्टर तो ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट था, बट क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पर गिरावट थी just because of I think expenses if I am not wrong. हाँ देखिए इनके एक्सपेंसेस ज़्यादा बढ़ते हुए दिखाई दिए थे, इनकी रेवेन्यू तो बढ़ी थी बट एक्सपेंसेस बढ़ते हुए दिखाई दिए थे, तो इस वजह से यहाँ पर अच्छे खासे रिजल्ट। और लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में एक ग्रोथ स्टोरी अच्छी खासी यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर कंसिस्टेंट बेसिस पर प्रॉफिट भी दिखाई दे रहा है। रिजर्व्स कंपनी के पास अच्छे है बट यहाँ पर बोरोइंग भी कंपनी के पास बहुत ज्यादा है। तो यहाँ पर सब चीज यहाँ पर देख के और यहाँ पर अच्छा खासा वर्किंग प्रोग्रेस में भी पैसे लगे हुए हैं। शेयर होल्डिंग की बात करें <clears throat> तो यहाँ पर देखिए 69% के आसपास की होल्डिंग है। एफ आई ने यहाँ पर बात करें तो होल्डिंग बढ़ाई है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ ध्यान दे सकते हैं। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास यहाँ पर केवल और केवल 23.93% के ही शेयर है और कभी यहाँ पर आशीष कचोलिया भी यहाँ पर इन्वेस्टेड थे। तो HIKAL की अगर हम बात करें तो यहाँ से देखिए एक अच्छी खासी ग्रोथ थी। तो देखिए यहाँ से मुझे क्या लगता है, अगर एक आध क्वार्टर के रिजल्ट बेकार आए ना तो इस चीज को याद रखिएगा, ये जिस तरीके से ऊपर भागा था उसी तरीके से ये राउंडिंग बॉटम बना, अप बना के, ओके, यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम होता है जो कि चीजों को ऊपर ले जाता है, एक होता है राउंडिंग अप, मेरे को आ, नाम याद नहीं आ रहा है, ओके कोई इशू नहीं है, बट इस तरीके से बॉटम बना के यहाँ तक नीचे तक जा सकता है और उसे और भी तरीके से तोड़ सकता है। वो एक चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर तो आपको ऐसी ये चीजें समझ में आएगी, जैसे कि यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखा आपने गल्फ में इस तरीके से यहाँ पर चीजें यहाँ मुड़ती हुई दिखाई दी और चीजें यहाँ पर आती हुई दिखाई दी। शॉर्ट टर्म की बात करता हूँ, बट शॉर्ट टर्म में यहाँ HIKAL में क्या होगा, क्योंकि चीजें ऐसा नहीं है कि सीधे डायरेक्ट ही नीचे जाएगी, चीजें यहाँ पर इस तरीके से मुड़ते मुड़ते ओके यहाँ पर नीचे जाने की उम्मीद है, क्योंकि अगर रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो चीजें नीचे जाएगी, बट यहाँ पर शॉर्ट टर्म में चीजें ऊपर जा सकती है। ओके, ऐसा नहीं है कि सीधे यहाँ पर एक साथ ही डंप हो जाएगा। अगर इस तरीके की गिरावट हुई है और 12% 13% की गिरावट हुई है और कंटिन्यूटी के बेस पे अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं तो ये शेयर लगभग लगभग कितना टूट चुका है, तो ये शेयर लगभग लगभग यहाँ पर पचास अड़तालीस परसेंट के आसपास ये शेयर यहाँ पर टूट चुका है। अड़तालीस परसेंट टूटना एक बड़ी बात होती है, बट यहाँ पर अगर रिजल्ट अच्छे आ जाते हैं तो याद रखिएगा शेयर भी भागेगा। और शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि ये शेयर आपको जो हमारे 20-30% के टारगेट होते हैं ना वो तो यहाँ पर आपको दे देगा। तो ज़्यादा का लालच मत करिएगा, तो 20-30% के टारगेट के लिए ही यहाँ पर आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आता है, यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पर resistance as well as support इसी लेवल पर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ से अगर सब यहाँ से नीचे गिरने के चांसेस बहुत कम है और ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो यहाँ पर इस शेयर की तरफ अभी शॉर्ट टर्म के लिए स्विंग ट्रेड के लिए यहाँ पर नजरें बना सकते हैं। इसके अलावा एक शेयर से रिलेटेड और बात करेंगे जिसका नाम है MASTEK. MASTEK की अगर हम बात करें आज के दिन में कितना गिरा है, 11%, बल्कि 11 नहीं और भी ज्यादा था, 13-14% था। गिरावट होती हुई नजर आई। क्या गिरावट वैलिड थी या क्या था? तो रिजल्ट का कह रहे हैं कि रिजल्ट की वजह से है, बट मैंने यहाँ पर कल रिजल्ट पढ़े थे, मुझे किसी भी तरीके से रिजल्ट यहाँ पर बेकार नहीं लगे। यहाँ पर अगर दे रखा है तो यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। तो देखिए कंपनी करती क्या है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में कंपनी काम करती है, IT solution में कंपनी काम करती है, कंपनी विदेशों में काम करती है। इनके जब रिजल्ट पढ़ोगे बहुत सारी चीजें देख रखी है और लगभग चार चालीस साल से IT industry में यह कंपनी काम करती हुई नजर आती है। काफी बेहतरीन यहाँ पर कंपनी है। तो ये इस कंपनी की तरफ एक बार इनकी वेबसाइट पर जाइएगा तो आपको पता चलेगी। स्मॉल कैप कंपनी है, आठ हजार चार सौ।
पचासी करोड़ का मार्केट कैप है, बट IT में ग्रोथ है आगे और आगे बहुत ज्यादा यहाँ पर ये शेयर भागते हुए नजर आएँगे। तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म में क्या हो रहा है वो मत देखिए, लॉन्ग टर्म में इनकी ग्रोथ काफी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर निफ्टी आईटी को भी देखेंगे तो निफ्टी आईटी ही पूरा टूटता हुआ नजर आ रहा है, बड़े बड़े स्टॉक टूटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये तो छोटा सा है। यहाँ पर देखिए अभी निफ्टी यहाँ पर एक सपोर्ट नजर आता है, बट यहाँ से ऊपर चला गया ठीक, अदरवाइज यहाँ पर एक गिरावट हो सकती है जो कि इसे एक दो हजार पॉइंट और यहाँ पर गिरा सकता है। तो मास्टर पूरी निफ्टी आईटी की बात कर रहा हूँ। आरओसी आरओई काफी बेहतरीन, डेट फ्री लगभग अठारह परसेंट की डेट है, ज्यादा डेट भी नहीं है, पांच का फेस वैल्यू भी है। और यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें, कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगेन HIKAL की तरह ही है, यहाँ पर गिरता हुआ एक कंसोलिडेशन फेज में था ये शेयर। उसके बाद एक अच्छी खासी यहाँ पर ऑलरेडी शेयर यहाँ पर भाग चुका है, तीस के पी पे यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर रिजल्ट आपका चीजें समझ में अपने आप आ जाएगी। यहाँ पर देखिए सेल्स, कंपनी की सेल्स कंटिन्यूटी बेसिस पे यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पर देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ भी यहाँ पर 24% की यहाँ पर नजर आ रही है। एक्सपेंसेस की बात करें, कंपनी के एक्सपेंसेस भी उसी तरीके से होते हुए नजर आए, बट थोड़े से यहाँ पर एम्प्लॉइज कॉस्ट हुई है, कम हुई है, जिसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर इनके रिजल्ट पे इफेक्ट पड़ेगा। ओके, कंपनी के पास अदर इनकम भी देखिए इस बार थोड़ी पिछले क्वार्टर के हिसाब से थोड़ी सी कम हुई है, बट यहाँ पर कोई ये चीजें नहीं की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट की। नेट प्रॉफिट कंसिस्टेंट बेसिस पर बढ़ रहा है और इस बार का भी जो प्रॉफिट है क्वार्टरली बेसिस पे देख लीजिए 72 से 74 हुआ, ईयरली बेसिस पे देख लीजिए 57 से 74 हुआ, मतलब ईयरली क्वार्टरली बेस पे अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कंपनी का हाईएस्ट एवर प्रॉफिट है और जब चीजें हाईएस्ट एवर आने के बाद गिरती हुई दिखाई देती है ना, तो वो एक अपॉर्चुनिटी बनती है, इस चीज को याद रखिएगा। स्टैंड अलोन नंबर की बात करूं, स्टैंड अलोन नंबर में थोड़ी सी यहाँ पर गिरावट नजर आती है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्टैंड अलोन नंबर में, तो स्टैंड अलोन नंबर यहाँ पर देखिए सबसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा है, 14 करोड़ रुपीज यहाँ पर दिखा रहा है। ओके, जो कि हाईएस्ट एवर यहाँ पर दिखा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर अदर इनकम, यहाँ पर देखिए <clears throat> जो अदर इनकम थी लास्ट टाइम ज्यादा थी, ओके, और एक साल पहले की बात करें तो वो भी ज्यादा थी, इस वजह से, और इस बार की अदर इनकम थोड़ी सी कम थी, इस वजह से वो इफेक्ट यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ पर इनकी प्रॉफिट कम होता हुआ दिखाई दिया, इसे मैं बिल्कुल भी वैलिड नहीं मानता। अदर इनकम कभी ज्यादा होती है कभी कम होती है, तो वो हो सकती है, तो इसलिए इसको ना देखते हुए कंसोलिडेट नंबर ही देखेंगे और कंसोलिडेट नंबर देखेंगे समझ में आएगी चीजें। हाँ, यहाँ पर हाईएस्ट एवर यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। ईयरली बेसिस पे एक अच्छी खासी ग्रोथ है यहाँ पर देख सकते हैं। और याद रखिएगा टीसीएस इन्फोसिस इतने रिटर्न नहीं देंगे जितने रिटर्न ये देंगे, क्योंकि ये गिरे भी उसी हिसाब से तो ये भागेंगे भी उसी हिसाब से। इन्फोसिस टीसीएस एक एक दो दो परसेंट गिरे है, बट ये ग्यारह परसेंट गिरा है, तो याद रखिए जब रिटर्न देगा तो उसी हिसाब से देगा। रिजर्व्स अच्छे खासे रिजर्व्स है, बोरोइंग यहाँ पर देखिए कम होती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ पर कैश भी कैश भी ठीक ठाक है और इन्वेस्टमेंट भी कंपनी का है। और यहाँ पर बात करें आर ओ सी तीस के आर ओ सी पे हाईएस्ट एवर चल रहा है। यहाँ पर देखिए एज it, यहाँ पर एज इट इज प्रमोटर्स की होल्डिंग है, थोड़ी सी ना के बराबर कम हुई है, बट यहाँ पर एफ I S की होल्डिंग देखेंगे, एफ I S की होल्डिंग यहाँ पर बढ़ी है, डी I S की ऊपर होल्डिंग थोड़ी सी यहाँ पर कम हुई है, पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी सी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है। आशीष कचोलिया ने थोड़ा सा यहाँ पर माल निकाला है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, जो कि ऑलरेडी यहाँ पर निकाल चुके हैं। कल मैंने जो वीडियो बनाई थी IT से रिलेटेड, वो सब चीज मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पर बता दी थी। तो देखिए फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग पब्लिक के पास है, पर फिफ्टी परसेंट नहीं है, बड़े लोगों ने यहाँ पर ऑलरेडी रखी है। और भी एच एन आईज होंगे जिनकी एक परसेंट से नीचे होगी, यहाँ पर दिखा नहीं रखा है। तो यहाँ पर थोड़ी सी पब्लिक के पास होती है, ज्यादा होती भी नहीं है। तो इस चीज को याद रखिए। MASTEK एक बेहतरीन स्टॉक्स है, रिजल्ट आपके सामने मैंने दिखा दिया है, रिजल्ट में बिल्कुल भी किसी भी तरीके की कोई इशू नहीं है, कंपनी काफी बेहतरीन नजर आती है। ऑलरेडी यहाँ पर शेयर गिर चुका है और ये शेयर अगर गिर के और यहाँ पर सत्ताईस सौ के लेवल पर आता है तो यहाँ पर बाय ऑन डिप्स करना यहाँ पर शुरू कर दीजिएगा, ओके। और यहाँ पर और नीचे गिर जाता है तो और एक बेहतरीन यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बनेगी। ये कंसोलिडेट कर रहा है, इसी तरीके से ये थोड़ी टाइम के लिए कंसोलिडेट करते हैं, तीन महीने छह महीने कंसोलिडेट करे शायद, और उसके बाद जब चीजें निकलेगी तो याद रखिए एक विस्फोटक तरीके से निकलेगी। सत्ताईस परसेंट के टारगेट तो यहाँ नजर आ रहे हैं, बट ये सत्ताईस पर नहीं रुकने वाली, ये चीजें आगे रिटर्न देंगे और इस बार जब रिटर्न देंगे तो ये चीजें तीन हजार, चार हजार रुपए तक ही टच करती हुई दिखाई देगी। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर कोई भी पोजीशन लीजिएगा, ओके। चीजें थोड़ी सी यहाँ पर और नीचे आती हुई दिखाई दे रही है, पांच मिनट के चार्ट पैटर्न में जैसे कि दिखा रहा है, बट इसके बाद फाइनली चीजों को ऊपर जाना है, तो इस चीज को थोड़ा सा यहाँ पर देख के यहाँ पर आप उस हिसाब से ट्रेड ले सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, जितना हो सके हमारे हमें सपोर्ट करने की कोशिश करिएगा। ये पर्टिकुलर नंबर है, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.